Hey guys, what's up? This is Shubhadeep from eGadgets4u. और इस वीडियो में जैसा कि मैं बोला था पिछले वाला वीडियो में कि Universal Remote कैसे बनाया जाता है आपके मोबाइल फोन से, वो मैं दिखाऊंगा। लेकिन सबसे पहले मैं शुरू करता हूं कि Universal Remote है क्या। जैसे मान लीजिए आपका जो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे रिमोट कंट्रोल का ऐप है इस मोबाइल पे, जैसे मैं बोला था पिछले वाला वीडियो में भी, अगर इसको यूज करके आपका जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है वो ओपन नहीं हो रहा है या फिर पावर ऑन ऑफ या कुछ भी नहीं हो रहा है, तो जाके आप यहाँ पे एक ऑप्शन आता है जिसको हम बोलते हैं Universal Remote. ये वाला ऑप्शन क्या है वही मैं दिखाऊंगा और इसको यूज करके कैसे आप कोई भी डिवाइस को ओपन कर सकते हो जिसमें रिमोट है, तो उसको रिमोट के छोड़ के ये मोबाइल से कैसे आप यूज कर सकते हो वही मैं दिखाऊंगा इस वीडियो पे। So let's get started. जैसे कि मैंने दिखाया था पिछले वीडियो में भी, अगर आप मान लीजिए ये जो एसी है ये एसी को चलाना चाहते हो तो पहले आपको एयर कंडीशन मोड में जाना पड़ेगा, उसके बाद इसका जो मॉडल है वो सिलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे ये वोल्टास का एसी है तो मैंने ये वोल्टास का भी सिलेक्ट किया। तो जैसे आप बोलते हैं कि device has been shut down, हाँ मैं सिलेक्ट किया उसको भी। और फिर जैसे मैं दिखाया था ये प्रेस पावर बटन करना चाहिए, अगर उससे काम बनता है तो ये चल जाएगा, नहीं तो Universal Remote बनाना पड़ेगा। तो फिर यहाँ पे जाके मैं प्रेस, अ, किया, इसका एक ही प्रोग्राम फिट किया हुआ था वोल्टास का, और वो प्रोग्राम को यूज करके ये एसी तो नहीं चला। तो अब जाके क्या करना पड़ेगा कि ये not detected हो गया मेरा डिवाइस, तो इसके आगे तो और कोई प्रोग्राम है नहीं यहाँ पे फिट किया हुआ वोल्टास के लिए। तो अब मुझे जाके वो Universal Remote बनाना है। तो चलिए देखते हैं कि वो बनाते हैं कैसे। तो Universal Remote बनाने से पहले जो चीज़ आपको मैंडेटरी है वो है कि जिस डिवाइस को आप ओपन कर, करना चाहते हो उसका ओरिजिनल रिमोट जो है वो आपके पास रहना चाहिए। तो मेरे पास ये वोल्टास एसी का रिमोट है। अब जाके क्या करूंगा, मैं पहले Universal Remote बोल के यहाँ पर जो ऑप्शन है उसको सिलेक्ट करूंगा। अब सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आता है कि डिवाइस नेम एसी ऐसे लिख देता हूँ। फिर ये जो ऑप्शन रहा कि ऐड रिमोट कंट्रोल, इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ। अब आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि कौन-कौन सा ऑप्शन, माने कौन-कौन सा रिमोट का ऑप्शन आपको चाहिए ये मोबाइल पे। जैसे power on and off button, वो तो चाहिए ही चाहिए एसी के लिए। अच्छा, आप जाके देखना पड़ेगा कि टेम्परेचर्स अप एंड डाउन कैसे किया जा सकता है। अब टेम्परेचर्स अप एंड डाउन के लिए तो अलग से कुछ है नहीं, तो ये वॉल्यूम का जो की है वही मैं यूज कर लेता हूँ यहाँ पे ऐसे। अब इसको छोड़ करके आ, हम लोगों को मोड्स चाहिए होगा, तो मोड्स के लिए भी एक बटन सिलेक्ट कर लेते हैं। वैसे मान लीजिए कि ये वाला अगर मैं मोड्स के लिए सिलेक्ट किया तो इसको मैं ऐसे रख दिया यहाँ पे। टेम्परेचर का बटन हो गया, power on and off button हो गया और मोड हो गया।
फिलहाल के लिए इतना ही मैं डाल रहा हूँ और दिखा देता हूँ आप लोगों को कि कैसे Universal Remote काम करते हैं। उसके बाद जाके अगर आपको कोई और ऑप्शंस चाहिए या फिर कोई और बटन्स चाहिए वो भी आप डाल सकते हो। तो फिलहाल के लिए ये तीनों बटन्स को हम देख लेते हैं कि कैसे किया जा सकता है। तो मैं नेक्स्ट दबाता हूँ यहाँ पे। अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि ध्यान से देखिए, align the remote control and your phone and then press the button. माने जहाँ पे आपका IR blaster है मोबाइल का, जैसे यहाँ पे ये IR blaster है मोबाइल का, वहाँ पे ये जो आपका रिमोट है, ये रिमोट का सेंसर भी वैसे सेम अलाइनमेंट में रखना चाहिए और फिर जाके वो बटन्स को हाईलाइट करना चाहिए। अब ये कैसे करते हैं आइए देखते हैं। अब देखिए दोनों का अलाइनमेंट एक ही जगह पे है। रिमोट का जो सेंसर है और IR blaster का जो सेंसर है, दोनों का अलाइनमेंट एकदम एक है। अब क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हम मैंने पावर बटन लिया हूँ, तो पहले मोबाइल पे पावर बटन प्रेस करना है। देखिए ये हाईलाइट हो गया पावर बटन, जैसे आप देख सकते हो। अब रिमोट का जो पावर बटन है, जैसे ये ऑन एंड ऑफ ये पावर बटन है, ये आईआर सेंसर को यहाँ पे जगह पे लेकर ये तीन सेकंड के लिए होल्ड करना पड़ेगा। देखिए ये ग्रीन हो गया और यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा कि सेट सक्सेसफुली, तो ये पावर बटन ये पहचान लिया है। अब ये वॉल्यूम अप एंड डाउन जो बटन है उसको मैं टेम्परेचर अप एंड डाउन करूंगा। तो पहले ये आपका जो बटन है वो मैं हाईलाइट किया मोबाइल पे, जैसे आप देख सकते हो ये हाईलाइट हो गया। अब या आपका जो ये टेम्परेचर आपका जो रिमोट का बटन है उसको मैं तीन सेकंड के लिए ऐसे होल्ड करके रखूंगा। देखिए मैं होल्ड करके रखा हूं लेकिन ये हुआ नहीं। फिर ये बटन छोड़ दोगे आप, फिर से आप प्रेस करो, देखो ये सेट सक्सेसफुली हो गया। अब जाके ये डाउन जो है, माने टेम्परेचर डाउन करने का, उसको मैं सेट करूंगा। सिलेक्ट किया, फिर ये तीन सेकंड के लिए होल्ड किया रिमोट पे और सेंसर्स को एकदम एक ही जगह पे रखा। अभी तक तो नहीं हुआ, फिर से मैं छोड़ दिया, फिर से मैं इसको ऐसे ये किया, unsuccessful, tap to try again. अगर ये अनसक्सेसफुल दिखाएगा तो फिर से आपको टैप करना पड़ेगा ऐसे और फिर जाके रिमोट को ऐसे प्रेस करना होगा तीन सेकंड के लिए। जैसे कि आप देख सकते हो ये सेट हो गया। अब ये मोड्स का एक बटन में लाया था यहाँ पे, तो ये मोड को मैंने दबाया पहले मोबाइल पे और फिर जाके यहाँ मोड का जो बटन है रिमोट में उसको मैं तीन सेकंड के लिए ऐसे होल्ड किया, तो ये भी सेट सक्सेसफुली हो गया। अब ये पूरा सेट सक्सेसफुल जब हो गया तो ये रिमोट को मैं साइड में रख दूंगा, अब रिमोट का कोई जरूरत नहीं है। फिर हम देखते हैं कि नेक्स्ट करने के बाद क्या बोल रहे हैं। ये बोला कि press the button to test whether that set is responsive. तो आपको देखना पड़ेगा कि जैसे आप ये सेट किए हो वो चल रहा है कि नहीं, वो बटन्स के हिसाब से वो वाला इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जिसके लिए आप सेट किए हो। तो चलिए हम देख लेते हैं वो भी। आप जैसे कि आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पे ये रिमोट जो है वो मैं यूज कर रहा हूँ, तो देख लेते हैं ये वाला यूज़ करने के बाद ये रिस्पॉन्स करता है कि नहीं एसी। मैं ऑन किया और देखो ये एसी तो चालू हो गया, जैसे आप देख सकते हो। अब जाके देखते हैं कि थोड़ा ये टेम्परेचर्स का जो बटन है उससे कुछ होता है कि नहीं। हाँ देखिए, मैं वॉल्यूम डाउन किया तो वो वॉल्यूम डाउन माने टेम्परेचर डाउन है, जैसे कि मैं बोल चुका हूँ। तो टेम्परेचर डाउन किया तो उसका इफेक्ट एसी में भी आया है। अब आप करता हो कि देखिए यहाँ ये भी आप हो रहा है, तो उस हिसाब से देखा जाए तो ये रिमोट काम कर रहा है, माने मोबाइल से ये वाला रिमोट काम कर रहा है। तो आप देख चुके हो कि कैसे मैं सेट कर लिया ये वाला एसी को चलाने के लिए मेरे मोबाइल से Universal Remote यूज करके। तो यही स्टेप है दोस्तों, बहुत ही आसान चीज है, ऐसे ही आप कर सकते हो। अब जाके इसको सेव करना पड़ेगा, तो सेव हो गया। ये दिखेगा यहाँ पे कि AC will be added. So ये हो जाने के बाद मैं यहाँ पे ये डन दे, डन जो लिखा हुआ है कि डन प्रेस कर लेता हूँ, तो ये वोल्टास का जो एसी है ये मेरा ऐड हो गया यहाँ पे। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो कि, कि कैसे मैंने Universal Remote सेट किया हूँ इस मोबाइल पे ये वाला रिमोट के यूज करके, जो कि लिस्टिंग में नहीं था इसका डिफॉल्ट एप्लीकेशन में, फिर भी मैंने सेट किया हूँ और वो डिवाइस जो है मेरा एकदम ठीक ठाक चल रहा है। सो, इस वीडियो के लिए इतना ही। जितना हो सके शेयर कीजिए ये वीडियो को सभी के साथ, ताकि इसका फायदा हर कोई उठा सके जिसके पास मोबाइल है जिसमें IR Blasters है। और जितना हो सके लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब करते रहिए मेरे चैनल को। और अगर आप ऐसे वीडियोस देखना चाहते हो हर रोज तो वो नोटिफिकेशंस ऑन करना मत भूलना। इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। That will be it guys, bye for now.